नमस्कार दोस्तों रिशाप पंध के बाद वाशिंग्टन सुन्दर इसी नाम की चर्चा फिलाल पूरे सोशल मीडिया पर हो रही है पूरे क्रिकेट जगत में हो रही है क्योंकि ये खिलाडी भी यार कुछ तो खास बात है इसमें जिस विकेट पर रही शर्मा 49 बना पाए हो कप्तान कोली जीरो पर आउट हो गए हो जिनके अरहने 25 अथ 27 बना पाए हो पुजारा फेल हो गए हो उस विकेट पर 96 रन नाबाद बनाकर खड़ा रहा वाशिंग्टन सुन्दर नाम का ये खिलाडी गेनबाजी भी कर लेता है औ अपने तमाम पैंस को क्रिकेट समर्तकों को और वो इंडिया के दूसरे ऐसे खिलाडी बन गए हैं जिन्होंने आठवे नंबर पर आकर 90 से जादा स्कोर किया हो और वो नौट आउट रहे हो इससे पहले कहले बगबग 8 साल पहले रवी अश्मिन ने ये काम किया था इंग् ये 96 भी हमारे लिए शतक ही है क्योंकि हम ये नहीं कह रहे हैं सभी क्रिकट फैंस ये कह रहे हैं हर कोई तारीफ कर रहा है वाशिंटन सुन्दर की इस पारी की क्योंकि दबाब में थी टीम इंडिया 146 पर 6 विकेट गिर चुके थे कुछ भी हो सकता था उस वक्त दोसों प पारी से भी जीत जाएं क्योंकि इतनी लीड हमें मिल गई है देखते हैं आगे-आगे क्या होता है लेकिन सुन्दर ने अपनी पारी से सभी को प्रभावित किया है और अपनी बैटिंग एबिलिटी से भी सबको ये बताया है कि गेनबास तो वो शांदार है ही बल्ले अजो काउन को मिल जाता अक्षर पटेल ने तो साथ दिया लेकिन जैसे ही पटेल भाई साब गए इशांत और सिराज दोनों ही साथ नहीं दे पाई बैक टो बैक आउट हो गए और एक छोर पर निराश मायूस खड़े रह गए वाशिंटन सुन्दर खैर आप इस बारे में क्या सुचते हैं वाशिंटन सुन्दर की पारी कैसी लगी बताएगा जरूर वीडियो को लाइक कीजेगा शेयर कीजेगा चैनल को सब्सक्राइब जरून कीजेगा बहुत बहुत शुक्रिया